नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। सारे क्वेश्चन सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो आप अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए हर दिन के CURRENT AFFAIRS का। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राष्ट्रीय जंक फूड दिवस किस दिन मनाया जाता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय जंक फूड दिवस जो है 21 जुलाई को मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। महाराष्ट्र सरकार ने अटके झोपड़पट्टी पुनर्वासन परियोजना के लिए तनाव कोष स्थापित करने के लिए किस बैंक के साथ में समझौता किया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र सरकार ने एसबीआई के साथ में समझौता किया है। झोपड़पट्टी में रहने वाले लोगों के लिए अच्छे और पक्के मकान देकर उस जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने से रिलेटेड है ये योजना, और इसके लिए महाराष्ट्र सरकार ने एसबीआई से समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ताइवान के मिसाइल अपग्रेडेशन पैकेज के लिए अमेरिका द्वारा अनुमोदित राशि क्या है जो अमेरिका ताइवान को देगा, जिससे ताइवान अपनी मिसाइल सिस्टम को अपग्रेड करेगा, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 620 मिलियन अमेरिका ताइवान को मिसाइल अपग्रेड करने के लिए देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने किस पोर्ट, किस पोर्टल यानी कि वेबसाइट को शुरू किया है ताकि कुशल लोगों को आजीविका के अवसर खोजने में मदद मिल सके। मतलब वो लोग जो कोई ना कोई काम जानते हैं, इस पोर्टल, इस वेबसाइट के थ्रू कुछ ना कुछ रोजी रोटी कमा सकते हैं, काम कर सकते हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा A S double E M, Aseem नाम से वेबसाइट शुरू की है, जिसके थ्रू आजीविका को चलाने के लिए लोग रजिस्ट्रेशन करके जॉब पा सकते हैं, काम पा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। किस राज्य की सरकार फसल विविधीकरण और तालाबों के कायाकल्प के लिए केंद्रीय सहायता से 1500 करोड़ रुपए प्राप्त करने के लिए तैयार है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, यह है हरियाणा सरकार। तो हरियाणा सरकार तालाब और फसल विविधीकरण, जो फसलें बदलती हैं, फसलों का पुनर्चक्रण होता है, इन शॉर्ट कृषि पर इन्वेस्ट करने के लिए और तालाबों के पुनरुद्धार पर इन्वेस्ट करने के लिए हरियाणा सरकार ये काम कर रही है। 1500 करोड़ रुपए प्राप्त करेगी सरकार से और इस पर खर्च करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत में ताइवान का नया राजदूत बन गया है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत में ताइवान का नया राजदूत बशुअन गेर, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, बशुअन गेर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हॉकी इंडिया के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नामांकित किया गया है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हॉकी इंडिया के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में Gyanendro Ningomba, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। हॉकी इंडिया के नए कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में ज्ञानेंद्रो निंगोबम को नामांकित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र अंतरिम सेना के साथ तैनात भारतीय बटालियन ने किस देश के लिए परियोजना का पुरस्कार जीता है जिसका उद्देश्य अपशिष्ट उत्पादन को कम करना है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय सेना को ये अच्छा काम करने के लिए लेबनान की तरफ से पुरस्कार मिला है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए। तो संयुक्त राष्ट्र अंतरिम सेना के साथ तैनात भारतीय बटालियन ने ये लेबनान देश की परियोजना के लिए पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। फ्लिपकार्ट ने किस राज्य की सरकार के साथ स्थानीय कला, शिल्प और हथकरघा को बढ़ाने के लिए एक एम एक एम ओ यू पर हस्ताक्षर किया? मतलब वहां के जो स्थानीय कुछ जो हथकरघा वाले होते हैं, शिल्पकला वाले होते हैं, उनके सामान को फ्लिपकार्ट अपने प्लेटफॉर्म पर बेचेगी, उसके लिए हस्ताक्षर हुआ है एक समझौते पर। तो ये किस राज्य के साथ में हुआ है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये जो है कर्नाटक राज्य के साथ में फ्लिपकार्ट का समझौता हुआ है। कर्नाटक के जो स्थानीय कलाकार हैं, शिल्प, स्थानीय कला को प्रमोट करने वाले हैं, शिल्प कला वाले हैं, हथकरघा वाले हैं, उनके प्रोडक्ट्स को फ्लिपकार्ट अपने प्लेटफॉर्म पर सेल करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एशिया के सबसे बड़े डेटा सेंटर 210 मेगावाट का किस शहर में उद्घाटन किया गया बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो एशिया के सबसे बड़े डेटा सेंटर 210 मेगावाट का उद्घाटन मुंबई में किया गया। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन 4000 रन बनाने और 150 विकेट लेने वाला दूसरा सबसे तेज ऑलराउंडर बन गया है? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ऑलराउंडर बन गए हैं बेन स्टोक्स, जिन्होंने 4000 रन बनाए हैं और 150 विकेट लिए हैं, दूसरे सबसे तेज ऑलराउंडर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय अमेरिकी शख्सियत अमेरिकी कृषि अनुसंधान संगठन का कार्य प्रमुख बनने के लिए निर्धारित हैं? बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पराग चिटनिस। तो पराग चिटनिस भारतीय अमेरिकी शख्सियत हैं, इन्हें अमेरिकी कृषि अनुसंधान संगठन का कार्य प्रमुख बनने के लिए निर्धारित किया गया है। आईसीसी के लार प्रतिबंध नियम का उल्लंघन करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? कोरोना वायरस के चलते बॉल पर लार लगाने से मना किया था आईसीसी ने, लेकिन इस नियम का उल्लंघन हो गया, तो कौन है वो? क्या उत्तर होगा इसका बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा डोम सिबली। डोम सिबली पहले क्रिकेटर बन गए जिन्होंने लार प्रतिबंध नियम का उल्लंघन किया। नेक्स्ट देखते हैं। अब बात कर लें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विद फैक्ट्स जो एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आपसे बनना चाहिए, क्योंकि ये 100% श्योर है कि पूछे ही जाएंगे। तो सबसे पहला है फॉर्म 26 AS, जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया था, किस संगठन से संबंधित दस्तावेज है? तो ये केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड से संबंधित दस्तावेज है। इसके बारे में पढ़ लें हम। तो फॉर्म 26 AS एक वार्षिक विवरण है जिसमें करदाताओं द्वारा करदाताओं की आय पर कटौती के लिए विभिन्न करों की जानकारी शामिल है। हाल ही में सीबीडीटी के आयकर विभाग ने आयकर रिटर्न जल्दी दाखिल करने में करदाताओं की सहायता करने के उद्देश्य से नया फॉर्म बनाया है। नया फॉर्म सही कर देयता की गणना करेगा और इसे कर प्रशासन में पारदर्शिता लाने की उम्मीद है। तो ये हाल ही में लेटेस्ट न्यूज़ है जो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग है, तो इसके लिए मैंने आपको डिस्क्राइब करके बताया ये। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या पूछा गया है। किस केंद्रीय मंत्रालय ने पीएमएसवीए निधि, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना को लागू किया है? तो प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत की ये एक कहें तो आ, एक सीढ़ी है। तो इसके बारे में आंसर क्या है इसका? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने ये योजना लागू की है। इसका उद्देश्य छोटे दुकानदारों को ऋण के लिए आवेदन करने में सहूलियत प्रदान करना है। इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से निःशुल्क डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप अपडेट करके और सहायता ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के निधि निजी सचिव के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसलिए डिस्क्राइब करना जरूरी था। तो पी प्रवीण सिद्धार्थ, जो 2001 बैच के राजस्व सेवा आयकर I R S I T अधिकारी पी प्रवीण सिद्धार्थ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के निजी सचिव नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, और ये विक्रम सिंह का स्थान लेंगे, और जिन्हें विक्रम सिंह को जिन्हें हाल ही में शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या पूछा गया है। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष के अनुसार भारत में निजी ट्रेनों के शुरू करने के लिए संशोधित समय रेखा क्या है? तो 2024 मार्च तक। आपने सुना ही होगा कि रेलवे का कुछ रेलवे का निजीकरण हो रहा है, तो कुछ समय के लिए वो निजीकरण होगा, तो 2024 तक ये शुरू हो जाएगा। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वीके यादव ने हाल ही में घोषणा की है कि सरकार ने मार्च 2024 तक निजी ट्रेनों को शुरू करने के लिए समय रेखा स्थगित कर दी है। इससे पहले समय 20 अप्रैल को तय किया गया था, यह स्थगित कर दिया गया है। बोर्ड ने यह भी कहा है कि 2023 तक पूर्वोत्तर राज्य की राजधानियों को रेल नेटवर्क के माध्यम से जोड़ दिया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या पूछा गया है। दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण टीडी सैट के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो शिव कीर्ति सिंह नई नियुक्ति है। याद कर लीजिए, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण, जिसको टीडीएसएटी बोलते हैं, इसका चेयरमैन और सदस्यों का कार्यकाल तीन महीने के लिए बढ़ा दिया है। तो ये था आपका इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS। हम आपके लिए per day CURRENT AFFAIRS provide करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। CURRENT AFFAIRS आप बहुत जगह से पढ़ते हो, मैं क्विज आपसे इसलिए पूछता हूं कि क्विज में आपके लिए एग्जाम वाली फीलिंग आती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर लिंक शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।